हेलो एवरीवन, science की क्लास में हमने कल कार्बनिक रसायन देखा था, केमिस्ट्री की क्लास थी और उसमें आपने देखा था कार्बनिक रसायन, ठीक है। हमारा यही चैप्टर चल रहा था, ठीक है, कार्बनिक रसायन, ठीक है ना। तो इस चैप्टर में हमने 47 तक कर लिया था और आज आप देख रहे हैं 48 है। इसके पहले की जितनी भी क्लासेस हैं, पाँच क्लासेस हो चुकी हैं और आपने अगर नहीं देखी है तो जाकर देखिए। फिजिक्स की क्लास भी मैंने करवा दी है, केमिस्ट्री की क्लास भी आपकी ये कंप्लीट होने वाली है, आज ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद हम एसएसटी की प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है ना। तो इसके बाद जितने भी हैं हम जो है जीएस के जितने भी आपके पेपर हैं उसमें प्रश्न हैं जीएस के, वो हम प्रैक्टिस सेट में करेंगे, ठीक है ना। तो आज से हमारा जीएस का पूरा का पूरा प्रैक्टिस होगा। आज ये लास्ट क्लास है आपका science का, उसके बाद सब आपका मर्ज रहेगा, ठीक है ना। तो आपने नहीं देखी तो जाके उस क्लासेस देखिए। बाकी एग्ज़ाम तक जितने भी मैं क्लासेस करवा रही हूँ तो आप इस चैनल से जुड़े रहिएगा, सारी क्लासेस को ज्वाइन कीजिए और कंटेंट अच्छा लगे तो कमेंट में फीडबैक ज़रूर दिया करिए, ठीक है ना। करंट अफेयर की क्लास आपकी रोज़ आठ बजे शुरू हो जाती है, आप उसे ज्वाइन कीजिए। और आपकी जो science की क्लास है इसी टाइम पे आपकी अब एसएसटी की क्लास आएगी और एक बजे आपकी हिंदी की क्लास आती है, ठीक है ना। तो सारी क्लासेस ज्वाइन कीजिए। इसके अलावा महत्वपूर्ण पॉइंट्स पे हिस्ट्री की, हिस्ट्री से संबंधित ग्यारह बजे एक क्लास आती है तो उसे भी ज्वाइन कीजिए। सारी क्लासेस आपके लिए बेनिफिट हैं, उन्हें देखना और देखकर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की क्लास की। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अपने साथियों को शेयर करके उन्हें भी इस क्लास का हिस्सा बना लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है ग्लूकोज का सूत्र क्या है? तो ग्लूकोज का सूत्र है C six H twelve O six, ठीक है ना। C six H twelve O six क्या है ग्लूकोज का सूत्र है। और ग्लूकोज सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट है, यह जल में घुलनशील होता है। ग्लूकोज स्वाद में मीठा होता है तथा सजीवों की कोशिकाओं के लिए ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईंधन को ईंधन को हवा की अनुपस्थिति में गर्म करने को विघटनकारी स्रावण की क्रिया कहा जाता है, क्योंकि यह उन्हें अवयवों में विखंडित कर देता है। लकड़ी पर यह क्रिया करने करने पर क्या मिलेगा? तो चारकोल, एसिटिक अम्ल, टार, तो ये तीनों ही मिलेगा इसमें, ठीक है। एसिटिक अम्ल भी मिलेगा, चारकोल भी मिलेगा और टार भी मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, हीरा बहुमूल्य पत्थर के अलावा कुछ नहीं है सिवाय उच्च गुणवत्ता युक्त प्राकृतिक सीसा, माइक का प्रकार या कार्बन का रूप। तो ये हीरा जो है एक कार्बन का रूप है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गैस में मुख्यतः निम्न होती है। तो सबसे ज़्यादा गोबर गैस में क्या पाया जाता है? निम्नता मीथेन पाया जाता है, ठीक है ना, और कार्बन डाइऑक्साइड भी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे वुड स्पिरिट कहा जाता है? तो wood spirit, green alcohol, power alcohol, methyl alcohol को क्या कहा जाता है? Wood spirit. Okay, next question है, साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। तो साइट्रिक अम्ल आपका संतरे में पाया जाता है। संतरे में ही नहीं बल्कि जितने भी खट्टे फल हैं, संतरा हो गया, नींबू हो गया, तो इनमें क्या है, साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। सेब में मैलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना, मैलिक, ठीक है। और आपका जो है बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका अमरूद में ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है और तरबूज में एमिनो एसिड टालुइन जो है अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैकेलाइट निम्नलिखित में से जो है संघनन से बनता है। तो बैकेलाइट संघनन से बनता है किस संघनन से? यूरिया एवं फॉर्मेल यूरिया एवं फॉर्मेल्डिहाइड या फिनाल तथा फॉर्मेल्डिहाइड से। तो ये फिनाल तथा फॉर्मेल्डिहाइड से बनता है आपका बैकेलाइट, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो ब्यूटेन होता है, सिगरेट लाइट जो होती है तो उसमें होता है आपका ब्यूटेन गैस होती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो ये बनता है इथाइल अल्कोहल, ठीक है। इथाइल और मिथाइल, मिथाइल नहीं होगा, इथाइल अल्कोहल बनता है शक्कर के किण्वन से। अगला क्वेश्चन है आपका, अल्कोहलिक खमीरन, ठीक है, अल्कोहलिक खमीरन का आखिरी उत्पाद क्या होता है? पाइरुविक एसिड, एसिटेली एसिटेल्डिहाइड, एथाइल अल्कोहल या फॉर्मिक एसिड। तो इसमें आपका क्या होता है, एथाइल अल्कोहल हो जाएगा, ठीक है ना, थर्ड नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? तो ये एसिटिलीन है, ठीक है ना। एथिलीन और एसिटिलीन सेम सेम होते हैं, थोड़ा सा आ, बोलने में आ जाता है, लेकिन आपका आंसर क्या हो जाएगा? एसिटिलीन, ठीक है। ये जो है कच्चे जो फल होते हैं उन्हें कृत्रिम रूप से पकाने में काम लाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस कौन सी होती है? तो ये आपका होता है मीथेन, ठीक है ना। खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः कौन सी होती है? मीथेन गैस होती है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा ये कहाँ कहाँ पाई जाती है मीथेन आपका? सबसे ज़्यादा आप जानते हैं कहाँ पे पाई जाती है? तो ये गोबर गैस में पाई जाती है और आपका धान के खेतों में पाई जाती है। मीथेन एक रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन गैस है। यह गैस अधिकतर दल, दलदली क्षेत्रों में ज़्यादा पाई जाती है, जिसके कारण इसे मांस गैस भी कहा जाता है। इसका उपयोग मैथिल एल्कोहल, क्लोरोफॉर्म, रंग, मोटर टायर, छापे खाना की स्याही, पेंट, कार्बन की छड़ें बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू एलपीजी सिलेंडर में दाब मापन नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि ये बहुत महंगे होते हैं। ये एलपीजी सिलेंडरों में गैस की मात्रा को प्रदर्शित नहीं कर सकते। इनका प्रयोग निरापाद निरापद नहीं है। ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। तो क्या होता है इसमें, ये एलपी द्वारा जी द्वारा चोक हो जाते हैं, ठीक है ना। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते क्योंकि इसमें जो है एलपीजी एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें जो आंसर आपका हो जाएगा सेकंड सही हो जाएगा, एलपीजी सिलेंडरों में गैस की मात्रा प्रदर्श को प्रदर्शित नहीं कर सकते, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, <coughs> निम्नलिखित में कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित है? तो सिरके में आपका एसिटिक अम्ल उपस्थित होता है और आपका जो साइट्रिक अम्ल है ये खट्टे फल जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, ठीक है ना, इनमें क्या है साइट्रिक अम्ल होता है और एसिटिक अम्ल आपका सिरके में होता है। ऑक्सैलिक अम्ल जो होता है ये अमरूद में होता है, ठीक है ना, अमरूद में। ऑक्सैलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? अमरूद में, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में किसमें कार्बन नहीं है? तो हीरा में कार्बन है, ग्रेफाइट में कार्बन है, कोयला में है, तो इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इन सभी में कार्बन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक विधि के साथ सूची सेकंड उद्योग जिससे जुड़ी हो मिलाइए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर कीजिए। तो पहले सूची को दूसरी सूची से मिलाना है। क्रैकिंग, स्मेल्टिंग, हाइड्रोजिनेशन, वल्केनाइजेशन। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाएगा, बात करें यहाँ पे क्रैकिंग आपका क्या है? क्रैकिंग पेट्रोलियम से संबंधित है, स्मेल्टिंग आपका कॉपर से संबंधित है और हाइड्रोजिनेशन आपका खाद्य वसाएं से संबंधित है, वल्केनाइजेशन रबर से संबंधित, तो आपका सेकंड सही हो जाएगा। Cracking petroleum, smelting copper, hydrogenation खाद्य वसाएं और वल्केनाइजेशन आपका रबर से संबंधित है। तो इस प्रकार आपका सही हो जाएगा। क्रैकिंग आपका पेट्रोलियम से, स्मेल्टिंग आपका कॉपर से संबंधित है, हाइड्रोजिनेशन आपका खाद्य वसाएं से संबंधित है और वल्केनाइजेशन रबर से संबंधित है। ठीक है, बात करें अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, कोयले का उपयोग होता है जलाने में, ठीक है ना। तो कोयले का उपयोग हम दीवार बनाने में नहीं, खाना तो इसका जलाने में प्रयोग करते हैं। कोयले से कार्बन, कोयला क्या है, कार्बन निकलता है उसमें। टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टमाटर में ऑक्से जो है टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना, ऑक्जेलिक होता है। यहाँ पे इन्होंने साइट्रिक बोला है, जबकि साइट्रिक आपका किसमें पाया जाता है? ये आपका पाया जाता है इमली में पाया जाता है, ठीक है ना, सॉरी खट्टे फलों में, जैसे कि नींबू हो गया, संतरा हो गया, उसमें जो है ऑक्जेलिक अम्ल पाया, जो है साइट्रिक अम्ल आपका खट्टे फल में, नींबू हो गया और संतरा में, ठीक है ना। बाकी ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है टमाटर में, यहाँ पे जो है आंसर गलत है, ठीक है ना। हाँ, विटामिन सी अगर जो है ऑक्जेलिक अम्ल ना दिया हो तो विटामिन सी हम लगा सकते हैं, ठीक है ना। विटामिन, क्योंकि टमाटर खट्टा भी होता है तो इसमें आप विटामिन सी भी लगा सकते हैं, लेकिन जब दोनों एक साथ दिए हों तो आप विटामिन सी और ऑक्जेलिक दोनों लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका ऑक्जेलिक दे रखा है तो ऑक्जेलिक लगाना है। टार्ट्रिक आपका पाया जाता है इमली में, ठीक है ना, इमली में क्या पाया जाता है, टार्ट्रिक। और एसिटिक अम्ल आपका पाया जाता है सिरके में, सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व हैं C H O, C N O, C H N, C H N O, ये क्या है, यूरिया में उपस्थित होते हैं, ठीक है। तो यूरिया में आपका कार्बन, ठीक है ना, कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन। तो कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ये चारों ही आपके यूरिया में उपस्थित होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है। तो विस्फोटक नाइट जो है विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन क्या है? नमक है, नाइट्रो हाइड्रोकार्बन है, सम्मिश्रण हाइड्रोकार्बन है या एस्टर है। तो ये क्या है? एक एस्टर है, ठीक है ना। विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन एक क्या है? एस्टर है। एस्टर वे रासायनिक यौगिक होते हैं जो अम्लों यानी कार्बन और अकार्बनिक से उत्पन्न होते हैं। ट्राई ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन एक रंगहीन तैलीय पदार्थ है। यह डायनामाइट बनाने के काम आता है। यह सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व सांद्र नाइट्रिक अम्ल की ग्लिसरीन के साथ क्रिया करके बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया की पहचान की जा सकती है। तो ये बाई यूरेट परीक्षण के द्वारा यूरिया की पहचान की जा सकती है, ठीक है ना। कैसे? बाई यूरेट परीक्षण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस एंजाइम की उपस्थिति में ग्लूकोज और फ्रक या fructose C two H five O H में परिवर्तित होता है? तो ये जाइमेज की उपस्थिति के क-, में आपका जो ग्लूकोज या फ्रक्टोज है वो सी टू एच फाइव यानी एथिल अल्कोहल में परिवर्तित होता है, ठीक है ना। बात करें अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक होता है? तो ये आइसोप्रीन का बहुलक होता है प्राकृतिक रबर। अगला है, जैविक परिरक्षकों में मुख्यतः क्या होता है? एथिल अल्कोहल, फॉर्मेल्डिहाइड या फिर अमोनिया, क्लोरीन। तो ये फॉर्मेल्डिहाइड जैविक परिरक्षकों में पाया जाता है, फॉर्मेल्डिहाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या होती है। तो बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या वन, ट्वेल्व और थ्री होती है, ठीक है ना, ट्वेल्व और थ्री होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्कोहल में कार्बो, कार्बो, अल्कोहल में कार्बोक्सिलिक अम्ल, ठीक है ना, कार्बोक्सिलिक अम्ल में परिवर्तित किया जा सकता है। तो अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में कैसे परिवर्तित किया जाता है? तो मात्र ऑक्सीडेशन द्वारा, ठीक है ना, मात्र ऑक्सीडेशन के द्वारा अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में परिवर्तित किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैसें कौन सी होती हैं? तो उनमें ऑक्सीजन और एसिटिलीन होती हैं, ठीक है ना। वेल्डिंग जो होता है उसमें जो गैसें होती हैं वो ऑक्सीजन और एसिटिलीन होता है।
बात करें अगले क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है, एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े होते हैं तो क्या कहलाता है? एल्केन, एल्कीन, एल्काइन या आयनिक बंध? तो ये एल्कीन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? तो ये क्या है? एसिटिक अम्ल होता है सिरके का रासायनिक नाम, ठीक है ना। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, और यहीं पे हमारा आज का जो हमारा science का क्लास चल रहा था केमिस्ट्री का, तो समाप्त होता है, ठीक है ना। हीरा अपरूप है सोने का, चांदी का, कार्बन का, तो हीरा क्या है? कार्बन का अपरूप होता है। तो आज की क्लास हमारी science की ख़त्म होती है। अब इसके बाद से आज से हमारा, कल से जो हमारा एसएसटी का प्रैक्टिस यानी जीएस का प्रैक्टिस सेट चलेगा, और ये प्रैक्टिस सेट आपका छः तारीख तक चलेगा, और उसके पहले ही, छः तारीख से पहले ही दो तीन मैं मैराथन ले लूँगी, ठीक है ना। दो तीन मैराथन हो जाएगा आपका और कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके जितनी भी क्लासेस आपकी आती हैं, और अपने साथियों को शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से ज़रूर जोड़ लीजिएगा। कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ फीडबैक ज़रूर छोड़िएगा ताकि मोटिवेशन हमें भी मिले और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।